Morai Chhath Mor Chhath व्रत कब है 2024 पूजा विधि। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? आई होप सो आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। मोराई छठ व्रत जानिए कैसे मनाएं ये पर्व। भारत में भाद्रपद शुक्ल पक्ष षष्ठी को मोराई छठ व्रत किया जाता है। इस वर्ष ये पर्व 7 सितंबर दिन रविवार को मनाया जा रहा है। इसे सूर्य षष्ठी व्रत या मौर छठ के नाम से भी जाना जाता है। भगवान सूर्य को समर्पित ये दिन सूर्य उपासना एवं व्रत रखने के लिए विशेष महत्व रखता है। भगवान सूर्यदेव को लाल रंग अधिक प्रिय है, अतः इस दिन उन्हें गुलाल, लाल चंदन, लाल पुष्प, केसर, लाल कपड़ा, लाल फल, लाल रंग की मिठाई अर्पित करके प्रसन्न करने का प्रयत्न करना चाहिए। पुराणों के अनुसार हर महीने में आने वाले शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को हर मनुष्य को सूर्यदेव का ये व्रत अवश्य करना चाहिए। खासकर भाद्रपद शुक्ल पक्ष षष्ठी तिथि के दिन ये व्रत करने से मनुष्य को अश्वमेघ यज्ञ जितना फल प्राप्त होता है। मोराई छठ पर कैसे करें पूजन कि सूर्य देवता शीघ्र ही प्रसन्न हो। हर व्रतीधारी को मोराई छठ व्रत पूर्ण श्रद्धा एवं भक्तिपूर्वक रखना चाहिए। इस दिन गंगा स्नान का विशेष महत्व है, लेकिन अगर किसी कारणवश गंगा स्नान संभव न हो तो घर पर ही नहाने के पानी में कुछ एक मात्रा में गंगा जल डालकर स्नान किया जा सकता है। इस दिन सूर्यदेव के उदय होते ही भगवान सूर्यदेव की उपासना करना चाहिए। इस दिन पंचगव्य का सेवन अवश्य करना चाहिए। दिन भर में एक बार नमक रहित भोजन करना चाहिए। भाद्रपद शुक्ल पक्ष षष्ठी तिथि को जब तक सूर्य देवता प्रत्यक्ष रूप से दिखाई न तब तक सूर्य उपासना नहीं करना चाहिए। इस दिन सूर्य देव की विभिन्न नाम तथा सूर्य मंत्र का जप अवश्य करना चाहिए। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये मोरई मोर छठ व्रत वीडियो? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल नहीं। Thanks for watching, keep.